पंडी तीन देयाल उपाध्य रास्टे दिव्यांग जन संस्थान सामाचिक न्याई अधिकारिता मंत्राले भार्ट सरकार के सायोग से पुर्वांचल विचार मंच एवं अखिल भार्टिय विकलांग विद्वा व्रदा सिवा समीती एवं सोसाइटी फॉर परामेडिकल द्वारा दिव्यांग जनों के ज्रागरुकता ही तू एक सेमिनार विकलांग ता अधिनियम एवं कारेंवेन का आयोचन किया गया जिसमें क्यावन विकलांग विक्तियों को सहता उपकरन तथा ट्राइसाइकल वील्चेयर वैसा की इस्ट्रिक आधिका निश्वलक वित्रण की आगया जिसमाज कल्यान मंत्री श्री राजक्मार आनंद दिव्यांग जन आयक तो दिल्ली सरकार श्री रंजन मुखर जी पंडित दी अधियाल उपाध्य राज्टे दिव्यांग जन संस्थान भारस सरकार की उपनिदेशक डॉक्टर लरित नारायन जी टीवी अस्पताल की निदेशक डॉक्टर अस्मिता राठोर श्री जैप्रकाश अध्यक्ष सोसाइटी फॉर परामेडिक्स पूर्वांचल विचार के कारेकारी अध्यक्ष श्री एन एक करीमी उपाध्यक्ष भी विरहतिवारी मौचूत थे कारेक्रम के अध्यक्षता प्रोफेसर आनंद कुमार जयन्यू एवं मंच संचाल अंश्री सुनील जाने किया इस मौके पर देव्यांग जिनों के लिए सहरानी कारे करने वाले को समाच कल्यार मंत्री डिली सरकार द्वारा सम्मानित किया गया जिसमें कपिल कुमार अग्रवार सीओ विकलांग सहरा समीती गुर्मीत सिंग अध्यक्ष कोशिक कुंदन प्रसाद डिली वील्चेयर क्रिकेट एसोसियेशन कारेक्रम की शुरुआत में बोलते हुए पूर की सरहना की दिली विदासवा अध्यक्ष ने भी संस्था की कारों की सरहना की दिली सरकार दिव्यांग जन आयक दुश्री रंजन मुखरजी ने दिव्यांग जनों की समस्याओं के निवारन और दी जाने वाले सुविधाओं की जानकारी दी आई पी एच के उपनिदेश डॉक्टर लईत नाराण ने भारत सरकार के दोरा दी जाने वाली सुविधाओं की जानकारी दी कारिक्रम में कविता यादव, शिशी करन जा, रविंद्र सिंग, वंदना नेगी, विशाल, अनुकुमार, कुमार गौतम, रितेश जा, कुमार सत्यम, ठाकोर ध्यानवाल सिंग, नफीम एहमद, कोहिनूर बाबा, डॉक्टर आरेफ तापस सोनू, सत्यंद्र कुमार, दीप स जैपुर, कृष्ण कांग मिश्वर, अमिति यादव, दयालू, भूदेव शर्मा, द्रशान, तीर्थिका आदी गणमाने लोगों ने भाग लिया, कारेक्रम आयोजन में डॉक्टर अमेटकर महा विध्याले एवं इगनू के सामाजिकारे विभाके छात्र छात्राओं न महत्तपूर भूमिका अदा की